Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NMC ने 2023-24 MBBS बैच के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है और ये अगस्त में स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि ये बैच के स्टार्ट होने की डेट अगस्त से शुरू है। ये कब स्टार्ट होगा, इसका second ईयर कब से स्टार्ट होगा, फाइनल ईयर कब से स्टार्ट होगा, नेक्स्ट Exam कब लगेगा, इंटर्नशिप कब से स्टार्ट होगी, नेक्स्ट टू कब लगेगा, इसके बारे में पूरा शेड्यूल जारी कर दिया है। और इसका mbbs के दौरान कौन सा ईयर कितने मंथ का होगा ये भी NMC ने जारी कर दिया है। तो इस वीडियो में हम इनके बारे में पता करेंगे, इसके बारे में चर्चा करेंगे कि ये कितने ईयर्स का, कितने मंथ्स का होगा, इसका डेट क्या रहेगा। तो इसमें जैसे ही हम NMC की साइट पर विजिट करते हैं, यहाँ पर आपको एक जो टेब मिलना है व्हाट्स न्यू में आपको मिलेगा guideline under graduate medical education regulation 23। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो सर्कुलर है वो आपको शो हो जाएगा। तो मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि ये जो रेगुलेशन है 2 जून को पब्लिश हुआ था, उसमें इस प्रकार से कुछ अमेंडेड है, इसमें अमेंड है, इसमें क्या क्या इसमें जो चेंजिंग है वो इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूं और इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। वहां से आप इस नोटिस को डाउनलोड करके, इस सर्कुलर को डाउनलोड करके पूरा करिकुलम देख सकते हैं। इसमें सब कुछ दिखाया गया है। ये 2023-24 बैच के लिए ही नहीं, आगे वाले बैच के लिए भी ये अमेंडमेंट है इसमें। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इसके करिकुलम के शेड्यूल के बारे में कि क्या शेड्यूल रहेगा इसका। तो शेड्यूल अगर एक बार हम देखें तो 2023-24 के लिए जो बैच स्टार्ट होना है वो बैच अगस्त में स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि जो फर्स्ट मंथ स्टार्टिंग मंथ होगा वो अगस्त रहेगा, फर्स्ट मंथ अगस्त रहेगा। यानी कि जो आपका 23-24 का mbbs का बैच स्टार्ट हो रहा है वो अगस्त में स्टार्ट हो रहा है, ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। इसके बाद में सितंबर second मंथ रहेगा, अक्टूबर थर्ड मंथ, नवंबर फोर मंथ और फिफ्थ मंथ रहेगा दिसंबर 2023 के लिए। अब जो mbbs का टोटल ड्यूरेशन है वो 54 मंथ्स है, यानी कि 54 मंथ्स आपकी स्टडी होगी। ये mbbs का ड्यूरेशन है और एक साल की फिर इंटर्नशिप है। तो इसमें 2023 में ये 5 मंथ कंप्लीट हो चुके होंगे और उसके बाद में 2024 में जुलाई में फर्स्ट प्रोफेशनल यानी फर्स्ट ईयर का Exam भी हो जाएगा और उसका Result भी आ जाएगा। यानी कि जुलाई 2024 में, जुलाई 24 में फर्स्ट ईयर का Exam भी कंडक्ट हो जाएगा और उसका Result भी आ जाएगा। उसके बाद अगस्त 2024 से second ईयर स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि 13 मंथ में second ईयर स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद में दिसंबर तक 17 इयर्स कंप्लीट हो जाएंगे 2023-24 बैच के लिए। इसके बाद 2025 में यानी कि 25 में second प्रोफेशनल यानी second ईयर का Exam जुलाई में कंडक्ट होगा और जुलाई में इसका Result आ जाएगा जुलाई 25 में।
और अगस्त से फिर फाइनल ईयर स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट पार्ट। फाइनल ईयर के दो पार्ट होते हैं, फर्स्ट पार्ट और फाइनल ईयर का second पार्ट। तो फर्स्ट प्रोफेशनल फाइनल ईयर का अगस्त 2025 को स्टार्ट हो जाएगा और इसकी एग्जाम फाइनल फर्स्ट प्रोफेशनल की जो एग्जाम और Result होगा वो जुलाई 26 में आ जाएगा। जुलाई 26 में इसका Result आ जाएगा। अब जो फाइनल का second प्रोफेशनल है, मैं यहां आपको एक चीज पहले बता देता हूं, mbbs को फोर इयर्स में बांटा गया है। फर्स्ट ईयर है उसको फर्स्ट प्रोफेशनल कहा जाता है, फर्स्ट ईयर को फर्स्ट प्रोफेशनल कहा जाता है, second ईयर को second प्रोफेशनल कहा जाता है। जो बाद में दो साल बचते हैं उनमें फाइनल ईयर कहा जाता है उसको, तो फाइनल का फर्स्ट प्रोफेशनल थर्ड ईयर होता है और फाइनल का second प्रोफेशनल फोर्थ ईयर होता है। इस प्रकार से फोर इयर्स में इसको डिवाइड किया जाता है। तो जो second प्रोफेशनल है फाइनल ईयर का वो स्टार्ट हो जाएगा अगस्त 2026 में। अगस्त 2026 में ये स्टार्ट हो जाएगा फाइनल ईयर का second प्रोफेशनल, यानी फाइनल ईयर कंप्लीट यहां से स्टार्ट हो जाएगा। और इसके बाद में जो फाइनल ईयर होगा वो काफी लंबा होता है। ये तो जो आपके ईयर्स हैं ये 12 मंथ के होंगे, ये जो ईयर्स हैं, जो थ्री इयर्स हैं वो 12 मंथ के होंगे, यानी 36 मंथ में आपके थ्री इयर्स कंप्लीट हो जाएंगे। लेकिन जो फाइनल ईयर है वो 18 मंथ का होगा, यानी कि टोटल 54 मंथ होंगे, उसमें फाइनल ईयर 18 मंथ का होगा। तो फाइनल ईयर अगस्त 26 से स्टार्ट होगा और ये एंड होगा 27 दिसंबर में। 27 दिसंबर में नेक्स्ट वन एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा, नेक्स्ट वन एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा 27 दिसंबर में 2023-24 बैच के लिए। उसके बाद 54 मंथ्स कंप्लीट हो जाएंगे जनवरी 28 में। इसका Result आने में ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो Result इसका आ जाएगा जनवरी में, यानी कि जनवरी में आपका mbbs कंप्लीट हो चुका होगा। इसका Result भी आ जाएगा नेक्स्ट का, और ये नेक्स्ट एग्जाम दिसंबर में कंप्लीट हो जाएगी। अब इसके बाद में इसी के दौरान, इसी के दौरान जनवरी फरवरी में ही, इसी के दौरान यूनिवर्सिटी एग्जाम भी लगेगा। ये तो नेक्स्ट एग्जाम के साथ साथ यूनिवर्सिटी एग्जाम भी लगेगा। पहले नेक्स्ट नहीं होता था, यूनिवर्सिटी एग्जाम ही होता था, लेकिन यहां पर यूनिवर्सिटी एग्जाम भी होगा, लेकिन वो इसी टाइम में हो जाएगा। जनवरी में यूनिवर्सिटी एग्जाम होकर के फरवरी में इंटर्नशिप शुरू हो जाएगी। फरवरी में इंटर्नशिप, फरवरी 2028 में तेईस चौबीस बैच के लिए इंटर्नशिप स्टार्ट हो जाएगी। और फिर जो second नेक्स्ट लगेगा, next part one, next part two, वो जून में जाकर के लगेगा इसमें। और इसके बाद में इंटर्नशिप खत्म हो जाएगी जनवरी दो हज़ार उनतीस में। जनवरी दो हज़ार उनतीस में ये इंटर्नशिप खत्म हो जाएगी। जो बच्चे इस नेक्स्ट में पास नहीं कर पाए थे, जनवरी में फिर से नेक्स्ट लगेगा, दिसंबर जनवरी में लगेगा तो दिसंबर में, लेकिन उसका Result जनवरी में आ जाएगा, तो वो नेक्स्ट ईयर इसमें अपीयर होके अपना फिर वो एग्ज़ाम पास कर सकते हैं नेक्स्ट का। तो ये सारा का सारा करिकुलम है, सारा का सारा शेड्यूल है इसका, जो तेईस चौबीस बैच है इसके लिए। तो इस प्रकार से ये रहेगा। अभी नेक्स्ट का शेड्यूल आना बाकी है। नेक्स्ट का शेड्यूल वैसे NMC ने जो पहले दिखाया है वो दिसंबर में दिखाया है और जनवरी में इसका Result आएगा, फरवरी में यूनिवर्सिटी Exam होगी। और इसमें जो 31 मार्च तक लेते हैं इंटर्नशिप का टाइम, जो नेक्स्ट Exam होती है उसमें 31 मार्च तक लिया जाता है। ये जो दो तीन महीने हैं ये इसलिए एक्स्ट्रा दिए हैं दो महीने, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स हैं वो इंटर्नशिप कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, बीच में उनका इंटर्नशिप के लिए गैप हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि इंटर्नशिप आपको पूरे ट्वेल्थ मंथ करनी होगी, 365 डेज इंटर्नशिप करनी ही है। अगर इसमें आप एब्सेंट होते हैं तो वो आगे फॉरवर्ड हो जाती है, यानी कि आपने बीच में इसमें एक महीना, इस महीने आपने इंटर्नशिप नहीं की है, किसी कारणवश आप लेट हो गए, बीमार हो गए, घर कोई काम हो गया, कुछ भी हो गया, तो यहाँ ये अगले महीने फॉरवर्ड हो जाती है। आपको 365 डेज इंटर्नशिप करनी ही होगी, ये रूल है, तो इसलिए ये दिया जाता है। और फिलहाल अभी जो नीट का पीजी का Exam होता है उसमें thirty first March cut off date लेते हैं, हालांकि इस बार तो इसको इंक्रीज कर दिया गया था, लेकिन ये जो जनरली होता है वो थर्टी फर्स्ट मार्च ही होता है। तो ये शेड्यूल है इसका पूरा का पूरा जो मैंने आपको बताया है अभी 23 और 24 के लिए। अब इसमें मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, ये इसका ड्यूरेशन बता देता हूं mbbs का, जो साढ़े चार साल का mbbs होता है और एक साल की इंटर्नशिप होती है। तो मैं आपको सब्जेक्ट वाइज ड्यूरेशन बता देता हूं यहां पर। तो मैं आपको देखो यहां बताऊं कि जो mbbs में सब्जेक्ट्स होते हैं वो टोटल 20 सब्जेक्ट्स होते हैं, यानी कि इसमें 14 सब्जेक्ट्स हैं वो मेन सब्जेक्ट होते हैं और 6 सब्जेक्ट सब सब्जेक्ट होते हैं। तो ये जो टोटल 20 सब्जेक्ट होते हैं उनको इस प्रकार से डिवाइड किया है। जो मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि जो mbbs का है 4 इयर्स में इसको डिवाइड किया गया है, first professional MBBS, second professional MBBS, third professional जो फाइनल लिखा था, फाइनल प्रोफेशनल पार्ट 1, ये थर्ड प्रोफेशनल में आता है, और थर्ड प्रोफेशनल पार्ट 2 यानी कि इसको फाइनल पार्ट 2 भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये चार पार्ट में बांटा गया है mbbs का ड्यूरेशन। अब इसमें सब्जेक्ट कौन से ड्यूरेशन में कौन सा सब्जेक्ट रहेगा और वो कितने मंथ के लिए रहेगा, तो जो फर्स्ट प्रोफेशनल होता है, फर्स्ट प्रोफेशनल में एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री तीन सब्जेक्ट आते हैं। ये तीन सब्जेक्ट 12 मंथ्स में आपको पढ़ाए जाएंगे। 12 मंथ्स का इसका टाइम है, इसका शेड्यूल मैंने पहले बता दिया है अभी। इसके बाद में यूनिवर्सिटी Exam होगी हर एक प्रोफेशनल के बाद, वो फर्स्ट प्रोफेशनल की यूनिवर्सिटी Exam होगी। इसके बाद आप इसको क्लियर करना है आपको 4 अटेम्प्ट्स में, ये 4 अटेम्प्ट्स में आपको क्लियर करना ही है, इसमें कोई बैक वगैरह नहीं लगता है। अगर आप इसको 4 अटेम्प्ट्स में क्लियर नहीं कर पाते हैं तो उस स्टूडेंट को medical college से बाहर कर दिया जाएगा, आगे mbbs करने का उसको कोई मौका नहीं मिलेगा।
second ईयर की बात करें हम second प्रोफेशनल की, तो इसमें सब्जेक्ट आते हैं पैथोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और फार्माकोलॉजी। ये तीन सब्जेक्ट फर्स्ट ईयर में भी आते हैं और तीन ही सब्जेक्ट second ईयर में आते हैं। second ईयर भी 12 मंथ्स का है। अभी जो ये नया करिकुलम आया है ये 2023-24 के बैच के लिए है। पहले इस प्रकार से होता था, ये दो तीन बार चेंज हो गया है। 21-22 में, 22 में ये 13 मंथ्स का था, ये भी 13 मंथ्स का था, ये साढ़े दस ईयर्स का था, ये साढ़े सत्रह ईयर्स का था। और इससे पहले 2019 में आर एस फोर लगा था, तो आर एस फोर में इसका अलग करिकुलम था, ये 13 मंथ का था, ये भी 13 का था और ये 12 12, इस प्रकार से ये जो शेड्यूल था 19 में अलग था। और 19 से पहले 2019 से पहले आर एस थ्री करिकुलम हुआ करता था, उसके अंदर फर्स्ट ईयर 12 मंथ्स का था, second ईयर का जो टाइम था वो 18 मंथ्स था। अभी इसमें चेंज करके जो भी अभी चेंजिंग हुआ है, दो बार चेंज हो गया है, फर्स्ट ईयर 12 मंथ का हो गया है। अभी 2023 के बाद जो भी बैच चलेंगे, second ईयर 12 मंथ का, थर्ड ईयर 12 मंथ का और फोर्थ ईयर जो फाइनल प्रोफेशनल होता है वो 18 मंथ का होगा यहाँ पर। इसका रीजन ये है कि जो थर्ड ईयर के अंदर जो फर्स्ट प्रोफेशनल है उसके अंदर जो सब्जेक्ट आते हैं, कम्युनिटी मेडिसिन, फोरेंसिक मेडिसिन, चार पांच सब्जेक्ट आते हैं और ये सब्जेक्ट जो आते हैं इनके लिए ये टाइम काफी ज्यादा था, यानी कि पहले वाला टाइम था काफी ज्यादा था और फाइनल ईयर में काफी सारे सब्जेक्ट आते थे, उसके लिए टाइम कम दिया जाता था। तो अभी ये स्टूडेंट के लिए अच्छी बात हो गई है, फाइनल ईयर में मेहनत भी ज्यादा करनी पड़ती है, सब्जेक्ट्स भी ज्यादा आते हैं, नेक्स्ट Exam भी इसमें लगेगा, सारा सब कुछ फाइनल ईयर में बर्डन हो जाता है स्टूडेंट के साथ में। तो इसको 18 मंथ कर दिया गया है। 18 मंथ का मतलब पढ़ाई के लिए अच्छा टाइम मिल जाएगा, इसमें आप नेक्स्ट की तैयारी कर सकते हैं और नेक्स्ट वन से पीजी में सिलेक्शन होगा, आपको इसके बारे में भी पता है। अब आते हैं हम second ईयर प्रोफेशनल पर। ये थर्टीन, ये सॉरी ट्वेल्व मंथ का हो गया second ईयर, इसके तीनों सब्जेक्ट आ गई, ये मैंने आपको बता दिया। अब जो थर्ड प्रोफेशनल है यानी कि फाइनल पार्ट वन है, इसके अंदर कम्युनिटी मेडिसिन आएगा, यहाँ पर कम्युनिटी मेडिसिन पढ़ाया जाएगा, फोरेंसिक मेडिसिन पढ़ाया जाएगा इसमें, इसके बाद में मेडिसिन का सब्जेक्ट रहेगा, इसमें सर्जरी का सब्जेक्ट रहेगा, पीडिया का सब्जेक्ट रहेगा और ओबीजी का सब्जेक्ट रहेगा। तो ये सारे सब्जेक्ट इसमें मेन मेन सब्जेक्ट, ये भी पीडिया ओबीजी वगैरह भी इसमें थर्ड प्रोफेशनल में डाल दिए हैं। 2019 बैच से ये इसमें नहीं थे। अब बात करते हैं थर्ड प्रोफेशनल पार्ट टू की, यानी फाइनल ईयर पार्ट टू की। तो इसमें जनरल मेडिसिन आएगा, जनरल मेडिसिन पढ़ाया जाएगा, इसमें डर्मा पढ़ाया जाएगा, इसमें साइकेट्री पढ़ाया जाएगा, रेस्पिरेटरी मेडिसिन पढ़ाया जाएगा, पीडिया पढ़ाया जाएगा, जनरल सर्जरी पढ़ाया जाएगा, ऑर्थो पढ़ाया जाएगा, इसके बाद में ईएनटी पढ़ाया जाएगा, ओप्थाल पढ़ाया जाएगा, रेडियोलॉजी पढ़ाया जाएगा, अनेस्थेसिया और ओबीजी, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, ये फाइनल ईयर में पढ़ाए जाएंगे। यानी कि 18 मंथ का टाइम है, काफी समय मिल जाएगा पढ़ने के लिए, ये स्टूडेंट के लिए अच्छी बात है जो ये शेड्यूल आया है इसमें। अब आप इसमें Exam का भी देख लीजिए। तो Exam के बारे में मैं आपको बता देता हूं कि हर एक प्रोफेशनल के बाद जो चार इयर्स में बांटा गया है, हर एक प्रोफेशनल के बाद यूनिवर्सिटी Exam होगा ही होगा, यानी कि नेक्स्ट वाले ईयर के साथ भी यूनिवर्सिटी Exam होगा।
अब बात कर लेते हैं फर्स्ट प्रोफेशनल mbbs की। तो मैंने आपको बताया था कि इसमें तीन सब्जेक्ट होंगे, एनाटॉमी के दो पेपर होंगे, फिजियोलॉजी के दो पेपर होंगे और बायोकेमिस्ट्री के दो पेपर होंगे, एक पेपर होगा। और ये जो दोनों पेपर होंगे ये हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होंगे थ्योरी के, प्रैक्टिकल हंड्रेड मार्क्स का होगा, फिजियोलॉजी के हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के दो पेपर होंगे, प्रैक्टिकल हंड्रेड का होगा, लेकिन बायोकेमिस्ट्री का एक ही पेपर होगा हंड्रेड का। टोटल पाँच पेपर लगेंगे फर्स्ट ईयर में और ये पाँच पेपर हैं वो 500 मार्क्स के होंगे और प्रैक्टिकल इसमें 250 मार्क्स का होगा इसमें। और इसमें एग्जाम पास करने के लिए प्रैक्टिकल और थ्योरी में सेपरेट आपको 50% मार्क्स लाना जरूरी है। 50% मार्क्स लाएँगे तभी आप इसमें आगे ये second ईयर में जा पाएँगे, क्लियर कर पाएँगे। तो अब second ईयर में पैथोलॉजी के दो पेपर होंगे, माइक्रोबायोलॉजी के एक ही पेपर होगा और फार्मा के दो पेपर होंगे। ये भी 500 मार्क्स का एग्जाम होगा और 250 का प्रैक्टिकल होगा। इसमें भी सेम यही कंडीशन है, दोनों पेपर में आपको 50 एग्रीगेट लेकर के आना है, थ्योरी और प्रैक्टिकल में इसमें। तो ये कंडीशन है second प्रोफेशनल की। अब यहाँ फर्स्ट प्रोफेशनल में तो आपको क्लियर करके ही जाना है, तभी आप second ईयर में बैठ पाएँगे। लेकिन अगर second ईयर में किसी सब्जेक्ट को आप क्लियर नहीं कर पाते, मान लो फार्मा कोई क्लियर नहीं किया, तो ये बैक लग जाता है, फाइनल ईयर के साथ आपको क्लियर करना है। लेकिन ये सारा आपका mbbs टोटल नाइन ईयर्स का टाइम दिया गया है, नाइन ईयर्स में कंप्लीट करना होगा, चाहे आपके फाइनल ईयर में कितनी ही बैक लगते रहे, नाइन ईयर्स के अंदर अंदर आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। फाइनल ईयर में दो पेपर होंगे, यानी कि टोटल तीन पेपर होंगे। इसमें फोरेंसिक मेडिसिन का हंड्रेड का एक पेपर होगा, फर्स्ट पार्ट फर्स्ट का है ये, पार्ट second का यूनिवर्सिटी एग्जाम तो लगेगा लेकिन इसमें दिखाया नहीं है, नेक्स्ट एग्जाम भी लगेगा, यूनिवर्सिटी एग्जाम भी लगेगा। कम्युनिटी मेडिसिन के दो पेपर होंगे हंड्रेड हंड्रेड के और डेढ़ सौ मार्क्स का इसमें प्रैक्टिकल होगा। तो ये है इसमें पूरा शेड्यूल तेईस सौ इस बैच के लिए कि क्या होगा इसमें आगे का शेड्यूल। ये मैंने आपको समझा दिया है पूरा का पूरा। इसको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप वहां से एक बार पूरा इसमें करिकुलम चेक कर लें, पूरे सब्जेक्ट्स इसमें दे रखे हैं और इसमें और भी सारे काफी चीजें दे रखी हैं। मैं आपको इस वीडियो में डिस्कशन करूंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, तो आप इसमें इसको डाउनलोड करके, सर्कुलर को डाउनलोड करके इसमें देख सकते हैं। NMC ने ट्वेल्थ जून को ये सर्कुलर डाला है, ये 2023 तो इस बैच के लिए है शेड्यूल, और बाकी जो कंडीशनें हैं आगे वाले बैचों के लिए लगेंगी, ये सभी के लिए होगा, तेईस सौ इस बैच से शुरू है। अब आप अगर Counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए ये बुक अवेलेबल है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें मेन बात यह है कि इसमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए, बॉन्ड की डिटेल दी गई है, इसमें category wise, college wise cut off दी गई है चार साल की, इसमें राउंड वाइज कट ऑफ भी दी गई है, इसमें जो स्टेट के लिए बुक है उसमें भी सारी यही फैसिलिटी है, सब कुछ इसमें समझा दिया गया है किस प्रकार से आप Counseling कर सकते हैं।
इसमें जो ओपन कोटा के स्टेट्स है उनकी fees, कट ऑफ वगैरह के बारे में भी पूरी जानकारी दी गई है, जो private कॉलेज में admission लेना चाहते हैं स्टूडेंट। तो मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में, लेकिन जाते जाते मैं आपको एक बात बता दूं, ये चैनल आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। हम इसमें mbbs के रिलेटेड, जो स्टूडेंट mbbs में course कर रहे हैं उनके लिए जो भी अपडेट होता है वो अपडेट डालते रहते हैं। नीट रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, Counseling रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो ये चैनल आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा, इसको सब्सक्राइब करके रखें। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करें। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।